नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं his H I S versus K A T के बीच, सी ए टी के बीच होने वाले मैच के बारे में। दोस्तों ये वो मैच मैं आपको हाईलाइट करके दिखाता हूँ। इसके बा, बारे में अभी हम बात करेंगे। ती, तीन टीमें सीधे देखने वाले ड्रीम इलेवन की ग्रैंड लीग की। तो इस पर हमें क्लिक कर लेनी है दोस्तों और my team पर क्लिक करके मैं आपको एक एक टीम एडिट करके दिखा दूंगा आपको किस किस को लेना और किसको नहीं लेना और आखिर में किस किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन वो बना बना सकते हैं वो भी दिखा दूंगा। तो चलिए my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को आपको मैं एडिट करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों हम आ चुके हैं विकेट कीपर तो, तो यहाँ पे काफ़ी ऑप्शंस है, लेकिन कुछ ने कम पॉइंट दिए, कुछ ने अच्छे पॉइंट दिए, लेकिन मैं यहाँ पे ए अहमद को पहले पहले टीम में शामिल करना चाहूँगा। बाकी किसी और को कीपिंग में मैं शामिल नहीं करूँगा। चलते बैटिंग पर, तो बैटिंग में मैंने यहाँ पे तीन ही बल्लेबाजों को लिया है, एस शहजाद, एस इकबाल और एम आयूब को लिया है। ये तीनों की तीनों बढ़िया फॉर्म में अच्छे के बैटिंग कर रहे हैं और अच्छे खासे पॉइंट आपको दे सकते हैं, इसीलिए मैंने इन तीनों को टीम में शामिल किया है। चलते ऑलराउंडर्स पर, तो ऑलराउंडर में मैंने चार ऑलराउंडर्स को यहाँ पे लिया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे मैंने सबसे पहले लिया है डब्लू मिराज को, उसके बाद ए उल, ए उल हक को लिया है और जो और दो ऑलराउंडर से एस अंसर को लिया है और ए अंसर को लिया है। तो दोनों की दोनों काफ़ी, चारों के चारों काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं और अच्छे खासे पॉइंट दे चुके हैं और ज़रूर आपको अच्छा खासा फ़ायदा करके दे सकते हैं, इसीलिए मैंने चारों को लिया है दोस्तों। साथ ही साथ गेंदबाजी की बात कर लेते हैं, तो गेंदबाजी में मैंने ए अब्बास को लिया है और जी डस्टगिर को लिया है, तो ये भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है दोस्तों। और एक जो हमने तीसरे गेंदबाज लिए है यहाँ पे एम अख्तर को लिया है, ये भी काफ़ी बढ़िया तीनों गेंदबाजी कर रहे हैं और आपको अच्छे खासे पॉइंट ले के देंगे क्योंकि विकेटें इनको काफ़ी अच्छी मिलती है। तो दोस्तों काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। इस टीम को अभी कंटिन्यू पर क्लिक कर कर देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले हमने इस टीम का कैप्टन बनाया। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आपको हाईलाइट करके मैं ज़रूर दिखाऊंगा कि देख सकते हैं बावन परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने ए एस आंसर को कैप्टन बनाया, तो हम इनके साथ जाएंगे क्योंकि पहली टीम में हम कोई रिस्क नहीं लेते। वही वाइस के ए एस आंसर को मैंने यहाँ पे इसीलिए कैप्टन बनाया दोस्तों। अगर आप चाहे तो ज़रूर इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं। वही अगर वाइस कैप्टन की बात कर लेते तो ये भी आपको मैं ज़रूर हाईलाइट करके दिखा दूंगा दोस्तों। जैसे कि आप देख पा रहे हैं चालीस परसेंट या करीब करीब इकतालीस परसेंट लोगों ने डब्लू मिरज को वाइस कैप्टन बनाया। तो तो पहली टीम में मैं कोई रिस्क नहीं लेते हुए यही जोड़ी लगाऊंगा दोस्तों, लगा लेकिन आप उल्टा भी कर सकते हैं दोस्तों।
डब्लू मिरज को कैप्टन और एस आंसर को वाइस कैप्टन, क्योंकि अगर डब्लू मिरज अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं और एस आंसर से थोड़ा ज़्यादा अच्छा करते हैं तो आपको ज़्यादा फायदा होने वाला है, क्योंकि चौबीस परसेंट ही लोगों ने इनको कैप्टन बनाया, बल्कि एस आंसर को बावन परसेंट। तो इसी वजह से आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है अगर आप उल्टा करते तो। मुझे लगता है कि उल्टा करना ज़्यादा बेटर रहेगा। ठीक है दोस्तों, एक बार टीम प्रीव्यू ज़रूर कर दूंगा। जैसे कि आप देख पा रहे हमने कीपिंग में यहाँ पे ए अहमद को लिया, उसके बाद एस शरजाद को लिया, एम अयूब को लिया, एस इकबाल को लिया। वही अगर ऑलराउंडर्स की बात कर लेते तो ए उल हक को लिया, एस आंसर को लिया, ए आंसर को लिया और डब्लू मिरज को लिया है। गेंदबाजी की अगर बात कर लेते तो ए अब्बास को लिया है, एम अख्तर को लिया है और जी दस्तगीर को लिया है। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों, काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे कीपिंग भी अच्छे है, बैटिंग भी अच्छी है और ऑलराउंडर्स भी काफ़ी बढ़िया है और गेंदबाज भी अच्छे हैं। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुके हैं दोस्तों। ज़रूर मैं आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में भी दिखा दूंगा। जैसे कि मैं आपको आ, मैंने बनाया है कैप्टन डब्लू मिरज को वाइस कैप्टन बनाया, एस आंसर को। दोनों के दोनों बढ़िया फॉर्म में दोस्तों, दोनों के दोनों काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं और अच्छी खासी क्या बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो डबल पॉइंट हमें दे सकते हैं, इसीलिए मैंने इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। लेकिन मैंने यहाँ पे आप देख सकते थे, मैंने कुछ ही देर पहले दिखाया कि एस आंसर को बावन परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने कैप्टन बनाया और जो डब्लू मिरज है उनको 24 परसेंट से ज़्यादा लोगों ने कैप्टन बनाया। तो मैंने उल्टा किया है दोस्तों, डब्लू मिरज को कैप्टन बनाया और एस आंसर को वाइस कैप्टन बनाया, क्योंकि अगर डब्लू मिरज ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि काफ़ी लोगों का एस आंसर पर ध्यान गया है कैप्टन के लिए। लेकिन अगर डब्लू मिरज ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा अगर आप ऐसा करते हैं तो। लेकिन अगर आप नहीं भी करना चाहते, रिस्क नहीं लेना चाहते, तो आप एस आंसर को कैप्टन और डब्लू मिरज को वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं, लेकिन मैं फिलहाल इसी तरह से रहने देता हूँ। तो दोस्तों आपको फिर से बता दूँ, ये टीम भी अगर आप ग्रैंड लीग के लिए लगाएंगे तो काफ़ी बेटर होगा, काफ़ी अच्छा होगा, आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। लेकिन अगर आप ग्रैंड लीग नहीं लगाते या फिर कुछ कारण हो तो आप स्मॉल लीग के लिए भी इस टीम को यूज कर सकते हैं, लेकिन 90 परसेंट से भी ज़्यादा कहूँगा इस टीम को आप ग्रैंड लीग के लिए यूज कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को आपको मैं एडिट करके दिखा देता हूँ। तो दूसरी टीम में मैंने एडिट करके देख ली। यहाँ पर अगर हम कीपिंग पे आए तो मैंने इस बार इस टीम में दो कीपर को लिया है, एस सिंह को लिया है और ए अहमद, दोनों को इस टीम में शामिल किया है। बाकी किसी कीपर को अभी फ़िलहाल मैंने नहीं लिया है। काफ़ी बढ़िया टीम बन रही है दोस्तों, ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बनने वाली है। एस सिंह को लिया है और ए अहमद को लिया है। यहाँ पे मैंने कीपिंग में बैटिंग की बात कर लेते तो तीन ही बल्लेबाजों को वापस लिया है मैंने, एस शरजाद को लिया, एस इकबाल को लिया है और यहाँ पे एम इरशाद को लिया है। यहाँ पे काफ़ी अच्छे हैं दोस्तों, ये तीनों की दोनों ज़रूर आपको अच्छे खासे पॉइंट लेके दे सकते हैं। हालांकि कुछ ने अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया, लेकिन एक एक मैचेस ही हुए हैं दोस्तों, तो ज़्यादा इन पर अभी तक इनको अच्छा कुछ चांस मिला नहीं है, इसीलिए अब तक इन्होंने थोड़ा बेटर परफॉर्मेंस नहीं किया। ऑलराउंडर पर चलते तो यहाँ मैं तीन ही ऑलराउंडर लिए हैं। पिछले टीम में मैंने चार ऑलराउंडर्स लिए थे, लेकिन इस टीम में दो कीपर लेने की वजह से हमारे पास तीन ही ऑलराउंडर रहने वाले। तो मैंने डब्लू मिरज को लिया है और ए उल हक को लिया है, दोनों के दोनों काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, और एस आंसर को इस टाइम में लिया है। आप चाहे तो एस आंसर की जगह पे ए आंसर को ले सकते हैं, लेकिन इन्होंने ज़्यादा पॉइंट दिए तो मैं रिस्क नहीं लेना चाहता हूँ और इन्हीं को टीम में रखूँगा। चलते गेंदबाजी पर, तो गेंदबाजी में मैंने देख सकते हैं आप ए अब्बास को लिया है और जी दस्तगीर को लिया है, और तीसरे जो हमारे गेंदबाज है दोस्तों एम अख्तर को इस टीम में शामिल किया है। काफ़ी बढ़िया है टीम बन चुकी है दोस्तों, ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है, ज़रूर आप इसे ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग के लिए यूज़ करेंगे तो चलेगा। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे और देख लेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया एस इकबाल को। काफ़ी लोगों ने इनको वाइस कैप्टन के लिए पसंद दी, लेकिन मैं फिर से रिस्क लूँगा और इनको कैप्टन बनाऊंगा, क्योंकि अगर ये अच्छा खेलते हैं तो काफ़ी लोग इन पर वाइस कैप्टन के लिए दाव लगा रहे तो मैं इनको कैप्टन के लिए दाव लगाऊंगा, ताकि अच्छा परफॉर्मेंस करते तो आपको सबसे ज़्यादा फायदा हो। वही अगर वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं तो मैंने वाइस कैप्टन बनाया ए उल हक को। जी हाँ दोस्तों, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और काफ़ी अच्छी बैटिंग और बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों एक बार टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने दो कीपर लिए, ए अहमद को लिया और एस सिंह को लिया। वही गेंद बल्लेबाजी की बात करें तो एस शहजाद को लिया, एम इरशाद को लिया और एस इकबाल को लिया। ए उल हक को भी लिया है, ऑलराउंडर्स में एस अंसर को भी लिया है और डब्लू मिरज को लिया है। वही अगर गेंदबाजी की बात करें तो ए अब्बास को लिया है, एम अख्तर को लिया है, जी दस्तगीर को लिया है। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों। मुझे लगता है ये भी टीम अगर आप चाहे तो ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप मैं कहूँगा कि इस टीम को आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको हाईलाइट करके दिखाई देता हूँ कि मैंने इस टीम का माफ़ कीजिएगा दोस्तों, आ, मैं दोनों पहले हाईलाइट करके रख देता हूँ। जैसे कि आपको दिखा देता हूँ, मैंने इस टीम का कैप्टन एस इकबाल को बनाया तो वही वाइस कैप्टन ए उल हक को बनाया। दोनों के दोनों काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं दोस्तों। एस इकबाल काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बैटिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। वही अगर ए उल हक की बात करें तो ये ऑलराउंडर है दोस्तों, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, डबल पॉइंट दे सकते हैं हमें, तो ज़रूर हम इनको भी वाइस कैप्टन या कैप्टन ज़रूर लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, ज़रूर आप आप पर निर्भर करता है इस टीम को आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं या फिर स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। मैं कहूँगा दोनों के लिए अच्छी रहेगी ये टीम, आप ज़रूर ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो तीसरी टीम में कीपिंग में हमने फिर से चेंजेस किया है, यहाँ पर बी खलीद को लिया है और टी इलियास को लिया है। यहाँ पर देख सकते हैं दोनों अच्छे बैट्समैन है दोस्तों। टी इलियास भी काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल पहली मैच में उनका परफॉर्मेंस ठीक ठाक ही रहा है। बैटिंग पर चलते हैं तो बैटिंग में भी यहाँ पे मैंने थोड़ा चेंजेस किया है, एस इकबाल को लिया है, एम अयूब को इस टीम में लिया है, पिछले टीम दोनों टीमों में इनको नहीं लिया था, और तीसरे जो है एस अकरम को इस टीम में मैंने शामिल किया है। तो आप ज़रूर इस तरह से भी लगा सकते हैं, प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। काफ़ी अच्छे तीनों की तीनों बैट्समैन ज़रूर आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, तो आप ज़रूर इन पर भी दाव लगा सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं। ऑलराउंडर की बात कर लेते हैं तो ऑलराउंडर में मैंने डब्लू मिरज को लिया है, ए उल हक को लिया है और उसके साथ ही साथ एस आंसर को इस टीम में आंसर को इस टीम में शामिल किया है। अगर आप एस आंसर को छोड़ सकते हैं तो आप ए आंसर को भी ले सकते हैं, लेकिन इन्होंने ज़्यादा पॉइंट दिए तो इसीलिए थोड़ा रिस्क लग रहा है, तो इसीलिए मैं आ, सोच नहीं पा रहा हूँ कि इनको ले या नहीं ले। तो ए उलक के जगह पे ज़रूर जेड हैदर को भी आप ले सकते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा ही रहा हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे ये भी चेंज आप कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल मैं ए उलक के साथ जाना चाहूँगा क्योंकि इन्होंने ज़्यादा पॉइंट दिए, लेकिन जेड हैदर भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है दोस्तों, आप ज़रूर इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। गेंदबाजी की अगर बात कर लेते तो ए अब्बास को लिया है, वही जी दस्तगीर को वापस लिया है दोस्तों, और तीसरे जो है एम उमर को यहाँ पे मैंने टीम में शामिल किया है, इनको पिछले दोनों टीमों में मैंने नहीं लिया था। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुके हैं दोस्तों ये तीनों। तीसरी टीम भी कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हो, कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं वो भी दिखा देता हूँ। तो इस टीम का कैप्टन ऑफकोर्स मैंने बनाया है दोस्तों ए अब्बास को। जी हाँ दोस्तों, ए अब्बास को मैंने कैप्टन बनाया है। अगर आप चाहे तो एस इकबाल को वाइस कैप्टन बनाया है, एस इकबाल को वाइस कैप्टन और ए अब्बास को कैप्टन बनाया। तो आप इसी तरह से बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि काफ़ी लोगों ने इन पर भी भरोसा जताया है। जैसे कि ए अब्बास को सात परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया, तो मैंने इनको सीधे कैप्टन बना ला डाला है, क्योंकि ये भी अच्छा खेलते हैं और परफॉर्मेंस करते हैं, तो आपको सबसे ज़्यादा फायदा होने वाला है। टीम प्रीव्यू एक बार करा देता हूँ। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, बी खलीद को लिया है कीपिंग में फिर से दो कीपर लिए, टी इलियास को लिया है, पिछले दोनों टीमों में नहीं लिया था, एम अयूब को लिया है, एस इकबाल को लिया है, एस अकरम को लिया, इन तीनों को भी लिया है दोस्तों। उसमें एम अयूब को पिछले टीमों में नहीं लिया था, इस टीम में ज़रूर शामिल किया। उसके बाद ऑलराउंडर्स की बात करें तो ए उल हक को लिया है, एस आंसर को लिया है और डब्ल्यू मिरज को लिया है। तो काफ़ी बढ़िया है दोस्तों तीनों के तीनों। उसके बाद अगर ऑलराउंडर ए उल हक को लिया है, एस आंसर को लिया, आंसर को लिया है और डब्ल्यू मिरज को लिया है। गेंदबाजी की बात करें तो ए अब्बास को लिया है, जी दस्तगीर को लिया है और एम उमर को लिया है। तो ये भी काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों। इस टीम का कैप्टन मैंने ए अब्बास को बनाया, काफ़ी अच्छे पॉइंट दे रहे हैं गेंदबाजी में और अच्छी खासी अच्छे खासे पॉइंट दे रहे हैं और अच्छी खासी विकेटें इनको मिल रही है। तो ज़रूर आप इनको कैप्टन बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। वही मैंने एस इकबाल को वाइस कैप्टन बनाया, अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं दोस्तों, ज़रूर अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से खेलते हैं तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों, ये भी ज़रूर आप इसको ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, दिक्कत नहीं है। क्योंकि जब तक आप मल्टीपल टीम नहीं लगाएंगे ग्रैंड लीग में तब तक आप जीत, आपका जीतना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि एक टीम पर कोई नहीं जीत सकता। लेकिन अगर आप मल्टीपल टीम लगाने तो, तो आपको आपके जीतने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। तो इसीलिए मैंने इनको आ, मैंने ये टीम भी अगर आप चाहे तो ग्रैंड लीग के लिए लगा सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि आपको ये तीनों टीमें और मेरा वीडियो अगर पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।